Hello guys, I am Sumir Podar and you are watching Play Chemistry. So guys, आज हम स्टडी कर रहे हैं chlorophyll और hemoglobin का structure. So let's understand how to draw the structure. तो यहां पे मैंने chlorophyll का स्ट्रक्चर बनाया हुआ है। अब यहां से मैं देख के इसका एक ओवरव्यू लेके इजी तरीके से समझता हूं। तो यहां पे chlorophyll में होता है मैग्नीशियम आयन सेंटर में। तो chlorophyll में क्या होता है? मैग्नीशियम आयन सेंटर में, और इस मैग्नीशियम आयन के आसपास चार नाइट्रोजन लगे होते हैं। तो इस तरीके से सिमेट्रिकली यहां पे चार नाइट्रोजन लगे होते हैं। अब यहां पे यहां पे मैंने दो बॉन्ड्स ऐसे बनाए हैं, है ना, और दो बॉन्ड्स ऐसे बनाए हैं एरो की तरह। तो ये वाले जो बॉन्ड्स होते हैं ये होते हैं कोवेलेंट बॉन्ड, और ये जो एरो वाले बॉन्ड्स हैं इन्हें हम क्या कहेंगे? कोऑर्डिनेट बॉन्ड। तो यहां पे दो कोवेलेंट बॉन्ड्स हैं और दो कोऑर्डिनेट बॉन्ड्स हैं। अब आगे हम देखते हैं इसका स्ट्रक्चर। अब यहां पे आप देख सकते हो कि ये पूरा स्ट्रक्चर सिमेट्रिकल है। अब ये सिमेट्रिकल कैसा है? तो यहां पे आप देख सकते हो कि ये पेंटागन बना हुआ है। ये पेंटागन को हम क्या कहते हैं? pyrrole. तो पेंटागन को हम कहते हैं pyrrole. एक पेंटागन यहां बना है, एक यहां पे, एक यहां पे, एक यहां पे। तो यहां पे बने हैं चार पेंटागन। तो हम इनकी नंबरिंग कर देते हैं। अब ये जो स्ट्रक्चर होता है इसे हम क्या कहते हैं? इस स्ट्रक्चर को हम कहते हैं pyrrole. तो ये हो गया pyrrole. तो यहां पे एक, दो, तीन एंड चार pyrrole. अब आगे हम स्टडी करते हैं। यहां पे क्या है? बेंजीन जैसा स्ट्रक्चर, सिक्स मेंबर्ड स्ट्रक्चर, एक यहां, एक यहां, एक यहां, एक यहां। तो एक सिमेट्री यहां से बन रही है, पर वैसे तो ये बेंजीन नहीं है क्योंकि यहां पे क्या लगे हुए? नाइट्रोजन्स लगे हुए हैं। सो ये बेंजीन लाइक स्ट्रक्चर बने हमारे। अब इसमें हम नेक्स्ट रूल देखते हैं कि इसमें नेक्स्ट रूल क्या है। नेक्स्ट रूल है कि इसमें ऑल्टरनेटली डबल सिंगल बॉन्ड लगे होते हैं, यानी कि पहले आता है डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड। तो इस तरीके से यहां पे हम ऑब्जर्व करेंगे कि इसके जो आउटर पेरिफेरी है उसमें double bond, single bond, double bond alternately लगे होते हैं। अब ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसमें होता है रेजोनेंस। We need कि यहां पे रेजोनेंस होए इसके ऑपरेशन के लिए। सो यहां पे हमारे को चाहिए double bond, single bond, double bond, single bond alternately. तो देख लेते हैं कि कैसे इसमें हम double bond, single bond fill करेंगे। तो मैंने ये पहला pyrrole पकड़ा और यहां पे सबसे पहला डबल बॉन्ड लगाया। अब जब मैंने यहां पे डबल बॉन्ड लगा दिया तो नेक्स्ट में लगाने की जरूरत नहीं, तो यहां पे आएगा सिंगल बॉन्ड, फिर नेक्स्ट में क्या आएगा? Double bond. आप देख सकते हो कि हम आउटर पेरीफेरी पे चल रहे हैं, ये है इसका आउटर पेरीफेरी।
देख रहे हैं, इस तरीके से फॉलो करते करते ये क्या है, इसका आउटर पेरीफेरी है। तो वहां पे हम double bond single bond double bond single bond लगाएंगे। तो एक डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर दूसरा डबल बॉन्ड आएगा यहां पे, फिर दोबारा क्या आएगा सिंगल बॉन्ड, फिर दोबारा क्या आएगा double bond and then again single bond. ये फिर यहां पे हम फिल करेंगे डबल बॉन्ड, फिर इसे खाली रहने देंगे, फिर यहां पे हम डबल बॉन्ड फिल कर देंगे। अब इसी तरीके से यहां पे सिंगल बॉन्ड, यहां पे डबल बॉन्ड, यहां पे सिंगल बॉन्ड और यहां पे हमने डाल दिया डबल बॉन्ड। अब नाइट्रोजन में क्या है, यहां पे हम डबल बॉन्ड इधर भी डाल सकते थे, पर हमने डबल बॉन्ड डाला इधर, क्योंकि ये जो नाइट्रोजन है ये है इलेक्ट्रॉन डोनर, तो ये अपना लोन पेयर डोनेट कर रहा है। तो यहां पे क्या होगा, एक एंड दो बॉन्ड। अब हमारे को नाइट्रोजन के साथ क्या चाहिए, टोटल तीन बॉन्ड्स। तो यहां पे एक बॉन्ड की और पॉसिबिलिटी थी, तो मैंने यहां पे बॉन्ड लगा दिया। अब अगेन हम आउटर पेरिफेरी पे चलते हैं। नेक्स्ट पे क्या आना है, सिंगल बॉन्ड ही रहना है, तो यहां पे हमें कुछ नहीं करना। अब इधर हम देखते हैं, यहां पे डबल बॉन्ड आ जाएगा, फिर दोबारा आ गया सिंगल बॉन्ड। अब यहां पे ऐसा हो सकता था कि आप सिंगल के बाद यहां पे डबल बॉन्ड लगा दो, तो फोर्थ भी थोड़ा सिमिलर सा ही केस है। फोर्थ में क्या है, इसमें अंदर डबल बॉन्ड नहीं आएगा, ये रूल है कि इसके अंदर डबल बॉन्ड नहीं आना चाहिए। तो यहां पे भी आप क्या देख सकते हो कि ये क्या है, नाइट्रोजन। नाइट्रोजन का आपको टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर पता होगा, नाइट्रोजन के आसपास तीन बॉन्ड होते हैं और ऊपर एक लोन पेयर होता है। तो वही है, ये रहा लोन पेयर और इसके आसपास क्या होनी चाहिए, तीन बॉन्ड्स। अब डबल बॉन्ड के बाद अगेन क्या आएगा, सिंगल बॉन्ड, फिर दोबारा क्या आएगा, डबल बॉन्ड। तो इस तरीके से मैंने सारे double bond single bond fill कर दिए और हमारा ये chlorophyll का स्ट्रक्चर बन गया। तो ये था हमारा नेक्स्ट रूल। अब आगे हम देखते हैं कि क्या करना है। अब इसमें हमें डालना है Methyl ग्रुप। अब Methyl का हमारे पास रूल होता है कि हम pyrrole पे Methyl लगाते हैं। अब Methyl को डालने का यहां पे एक रूल है, क्या है रूल, one comma three comma five comma eight. तो ये है नंबर्स जहां पे हमारे Methyl के ग्रुप लगेंगे। तो मैं यहां पे देख लेता हूं कि मेरे को pyrrole पे नंबरिंग करनी है। ये pyrrole का ये जो आउटर पेरिफेरी में है उस पे हमें नंबरिंग करनी है। तो वन नंबरिंग आ गया इधर, सेकंड नंबरिंग इधर, थर्ड नंबरिंग इधर, फोर्थ नंबरिंग इधर, फिफ्थ नंबरिंग इधर, सिक्स्थ नंबरिंग इधर, सेवंथ नंबरिंग इधर, एट्थ नंबरिंग इधर। तो जितने भी pyrrole है उन पे मैंने क्या लगा दिया, नंबरिंग। अब मुझे कहां पे Methyl लगाना है, वन थ्री फाइव एंड एट। तो ये रहा फर्स्ट, इस पे आ गया एक Methyl, ये है हमारा Methyl ग्रुप। ये रहा थर्ड, इस पे आ गया एक Methyl ग्रुप, और फिर ये आ गया फिफ्थ, फिफ्थ पे आ गया Methyl ग्रुप, और यहां पे आ गया एट्थ, तो एट्थ पे आ गया Methyl ग्रुप। तो आप देख सकते हो कि यहां पे Methyl का प्लेसमेंट कैसे होगा, तो वो भी हमने देख लिया। अब हम चलते हैं आगे बाकी के ग्रुप्स पे। अब जैसे Methyl लगा हुआ है तो दूसरे एज पे भी कुछ कुछ ग्रुप्स लगेंगे, तो वो देख लेते हैं।
यह है C H double bond C H two. तो C H double bond C H two होता क्या है? ये होता है विनाइल। तो एक विनाइल लग गया यहां पे। अब Methyl तो हमने प्लेस कर दिया, यहां पे होगा हमारे पास वेकेंट, तो यहां पे हम डालेंगे कुछ और ग्रुप। एंड कौन सा ग्रुप डाला हमने? सी टू एच फाइव। तो ये क्या है? दो कार्बन वाला ग्रुप। तो ये क्या है? इथाइल। तो यहां पे मैंने डाला विनाइल, इधर डाला इथाइल। ये सिक्स्थ ग्रुप पे हम, हमारा ये इस तरीके से पेंटागन दोबारा बन जाएगा। तो ये है हमारा स्पेशल सा केस, यहां पे बन जाएगा एक और पेंटागन। अब इस पेंटागन पे क्या है? एक कीटोन लगेगा। तो यहां पे क्या लग गया? कीटोन ग्रुप, CO। ये क्या होता है? कीटोन। तो यहां पे कीटोन लग गया। अब मैं चलता हूं यहां पे इसके इस पोर्शन पे, यहां पे क्या लगाया मैंने? सी ओ सी एस थ्री। होता क्या है ये? तो ये क्या बन गया? सी एस थ्री सी ओ, यानी कि एसिटाइल ग्रुप। तो यहां पे लग गया एक एसिटाइल। अब चलते हैं हम, हम यहां पे, यहां पे भी कुछ प्लेस करना था। अब ये है बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट, ठीक है। ये हमारा एक पार्ट है एंड ये हमारा दूसरा पार्ट। ये पार्ट क्या है? बहुत ज्यादा लंबा पार्ट है। This is very long chain. तो यहां पे बहुत बड़ा लॉन्ग चेन बनने वाला है। तो क्या है यहां पे एक सी एस टू, एक और सी एस टू बन गया चेन। फिर उसके बाद आएगा सी ओ ग्रुप, यानी कि कार्बोक्साइल ग्रुप। और फिर कार्बोक्साइल के बाद क्या लगेगा? सी ट्वेंटी एच थर्टी नाइन, यानी कि बीस कार्बन का चेन। आप समझ सकते हो बीस कार्बन का लॉन्ग चेन और उसमें कितने हाइड्रोजन? थर्टी नाइन। तो ये वाला जो पार्ट है यहां से शुरू हो रहा है, ये पूरा जो सिमेट्रिकल सा स्ट्रक्चर है एंड साथ साथ C S two, C S two and C O, ये क्या आ गया? Porphyrin head. तो ये Porphyrin head हमारा एक पार्ट हो गया। अब इसके बाद आता है ये ट्वेंटी कार्बन और थर्टी नाइन हाइड्रोजन का स्ट्रक्चर, यानी कि ये वाला, ये वाला स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं? तो ये हो गया phytole ग्रुप। तो एक हो गया Porphyrin और एक हो गया phytole. तो इस तरीके से होता है हमारा chlorophyll का स्ट्रक्चर। अब chlorophyll आपको पता ही होगा कि क्या होता है। Chlorophyll होता है ग्रीन पिगमेंट हमारे प्लांट्स के लीव्स में। तो हमारे जो प्लांट के लीव्स होते हैं उनमें ग्रीन कलर का पिगमेंट होता है, उसे हम कहते हैं chlorophyll. तो ये है Porphyrin और ये होता है हाइड्रोफिलिक ग्रुप। तो ये वाला जो पार्ट है that is called hydrophilic group. Hydrophilic के लिए हमें चाहिए कि हमारे पास चार्ज पार्टिकल्स हो। तो आप देख सकते हो कि यह है मैग्नीशियम Mg2 positive, यानी कि यह है magnesium ion which is positively charged. Oxygen जिसपे क्या होता है नेगेटिव चार्ज। तो यहां पे पॉजिटिव चार्ज भी है और यहां पे नेगेटिव चार्ज भी है, जिसके कारण से क्या है कि इसमें हाइड्रोफिलिक नेचर हो जाएगा।
अब मैं देखता हूं phytole ग्रुप, तो है क्या ये वैसे C twenty H thirty nine, यानी कि ये क्या है, प्योर हाइड्रोकार्बन। और हाइड्रोकार्बन आपको पता होगा, petrol, gases, methane, ethane, butane, ये सब क्या है, हाइड्रोकार्बन्स। तो C twenty H thirty nine भी क्या है, हाइड्रोकार्बन। और जो हाइड्रोकार्बन्स होते हैं they are hydrophobic in nature. अब हमारे को पता है कि chlorophyll क्या करता है। Chlorophyll लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है और उसको केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। तो यहां पे ये जो Porphyrin head है, ये हमारा जो पहला पार्ट है, ये लाइट को एब्जॉर्ब करता है। और ये जो हमारा C twenty H thirty nine है, ये क्या करता है, ये हमारा वो पार्ट है जो हमारे chlorophyll को क्लोरोप्लास्ट में एम्बेड करता है। तो हमारा जो chlorophyll के स्ट्रक्चर है उसमें ये क्लोरोप्लास्ट में हमारे इस स्ट्रक्चर को एम्बेड कर रहा है। तो इस तरीके से इसमें होता है फोटोसिंथेसिस। ये क्या करता है, लाइट को कैप्चर करता है और उस लाइट को ये ट्रांसफर करता है। सो गाइस, chlorophyll का स्ट्रक्चर हमने देख लिया। अब हम कर रहे हैं Haemoglobin का स्ट्रक्चर। तो Haemoglobin कहां पे प्रेजेंट होता है? Haemoglobin प्रेजेंट होता है हमारे ब्लड सेल्स में। तो Haemoglobin का स्ट्रक्चर भी बिल्कुल chlorophyll के स्ट्रक्चर की तरह ही होता है। तो chlorophyll के स्ट्रक्चर में सेंटर पे क्या था? मैग्नीशियम आयन। और इसी तरीके से Haemoglobin के स्ट्रक्चर में सेंटर पे क्या होता है? यहां पे होता है Fe2 positive. तो यहां पे होता है फेरस आयन। तो Haemoglobin के सेंटर में होता है फेरस आयन। तो ये होता है इसका स्ट्रक्चर। अब इसके स्ट्रक्चर में थोड़ा सा और डिफरेंस है जिसे अब हम समझते हैं। तो यहां पे आप देख सकते हो कि यहां पे क्या है, first, third, fifth and eighth. तो यहां पे क्या लगने थे, Methyl ग्रुप। तो यहां पे Methyl ग्रुप लग ही रहा है। अब हम देखते हैं इसके नेक्स्ट एडजेसेंट। तो यहां पे लगना था विनाइल, तो वो तो लगा ही हुआ है। इधर क्या लगा हुआ था, इथाइल। जो हमारा chlorophyll का स्ट्रक्चर था वहां पे यहां पे क्या लगा था, ethyl C two H five. But यहां पे अब क्या लग गया, C H double bond C H two, यानी कि विनाइल। तो यहां पे लग गया विनाइल ग्रुप। सो गाइस, अब हम देख सकते हैं कि ये वाले पोजीशन में आया डिफरेंस एंड इस पोजीशन पे भी आया डिफरेंस। तो क्या डिफरेंस आया है? सिक्स्थ पोजीशन पे आया C S two C S two C O H. तो यहां पे क्या लग गया, कार्बोक्सिलिक ग्रुप। तो यहां पे जो लगा है सेम वही चीज यहां पे लगा हुआ है। यहां पे भी C S two C S two C O H लगा है और यहां पे भी क्या लगा है, C S two C S two C O H. दोनों साइड हमने क्या लगा दिया, कार्बोक्सिलिक ग्रुप। तो यहां पे माइनर सा ये डिफरेंस आएगा। Chlorophyll में सेंटर पे लगा हुआ था मैग्नीशियम आयन और Haemoglobin में सेंटर पे होता है Fe2 positive ion, यानी कि फेरस आयन। तो ये था हमारा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, जहां पे हमें सीखना था कि Haemoglobin का और chlorophyll का स्ट्रक्चर कैसे बनाते हैं। तो दोनों के स्ट्रक्चर हमने देख लिए और समझ लिए। I am Sumit Podar and you are watching Play Chemistry and I will meet you in the next video. और coordination chemistry से रिलेटेड और भी वीडियोस देखने के लिए कीप वॉचिंग आवर चैनल।